Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने यूट्यूब चैनल study with buddhasen पर। आज हम लेकर आए हैं तीस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पर्यावरण के, जो आपके mp tet के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहने वाले हैं। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, विश्व में जल संकट का प्रमुख कारण है। तो विश्व में जल संकट का प्रमुख कारण नगरीकरण है, क्योंकि इसका जो विस्तार है बहुत ज़्यादा हो रहा है, हर जगह शहर आपका बढ़ रहा है। अगला क्वेश्चन है, भारत में प्रथम बायोगैस संयंत्र कहाँ स्थापित हुआ? तो भारत में प्रथम बायोगैस संयंत्र पिलानी में स्थापित हुआ। ऑप्शन नंबर ए सही जवाब है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सदाबहार पेड़ नहीं है? तो सदाबहार पेड़ शहतूत, ऑप्शन नंबर डी, ये सदाबहार पेड़ नहीं है। सदाबहार पेड़ वो होते हैं जो पूरे वर्ष हरे भरे रहते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, डेसीबल निम्नलिखित में से किसे मापने की इकाई है? तो डेसीबल ध्वनि मापने की इकाई है। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय गीत के रचयिता हैं। तो राष्ट्रीय गीत के रचयिता बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय हैं। देखते हैं अगला प्रश्न, भारत में प्रोजेक्ट टाइगर कार्यक्रम किस वर्ष आरंभ किया गया था? कई बार यह क्वेश्चन पूछा गया है। बिल्कुल सही जवाब होता है ऑप्शन नंबर डी। याद कर लीजिए, ये आपके एग्जाम में आने की संभावना बहुत ज़्यादा है। तो भारत में प्रोजेक्ट टाइगर की किस वर्ष आरंभ किया गया? तो उन्नीस सौ तिहत्तर आपका सही जवाब है। एक नक्षत्र का रंग निर्भर करता है उसकी पृष्ठीय ताप पर। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। एक नक्षत्र का रंग निर्भर करता है उसकी पृष्ठीय ताप पर। सागरी खरपतवार किसका महत्वपूर्ण स्रोत है? सागरी खरपतवार किसका महत्वपूर्ण स्रोत है? तो ये जो है आयोडीन के मुख्य स्रोत हैं। सागरी खरपतवार आयोडीन के महत्वपूर्ण स्रोत। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। निम्नलिखित में से किस वर्ग में प्रोटीन की प्रचुरता है? ये आपके चार वर्ग दिए गए हैं, तो इसमें आपको छांटना है किस वर्ग में जो है प्रोटीन की प्रचुरता अधिक है। तो सही जवाब होता है आपका सोयाबीन, चना, मक्का, ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं।
भारत का राष्ट्रीय पशु है, तो भारत का राष्ट्रीय पशु बाघ है। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न देखते हैं, हमारे देश में वन महोत्सव दिवस मनाया जाता है। तो हमारे देश में वन महोत्सव दिवस एक जुलाई से सात जुलाई तक वन महोत्सव दिवस मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न पर। जल जनित रोग है तो अतिसार। ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका बिल्कुल सही जवाब होता है, जल जनित रोग अतिसार है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसके किससे कुनैन नामक दवा प्राप्त होती है? तो सिनकोना प्लांट से कुनैन नामक दवा प्राप्त होती है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। इकहत्तर प्रतिशत पृथ्वी का तल ढका हुआ है, तो इकहत्तर प्रतिशत पृथ्वी का तल जल से ढका हुआ है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न देखते हैं, वायु प्रदूषण का कारण है। वायु प्रदूषण का कारण है धुआं। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न देखते हैं, कथक किस क्षेत्र का शास्त्रीय नृत्य है? तो कथक उत्तर भारत का शास्त्रीय नृत्य है। यहाँ कथक की बात नहीं की जा रही है, यहाँ कथक की बात की गई है, इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ध्यान रखना है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। पोलियो का कारण है, तो पोलियो विषाणु का कारण है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से रबी की फसल कौन सी है? तो रबी की फसल आपको बताना है, तो चना आपका सही जवाब हो जाएगा। जो दलहनी फसलें आती हैं आपकी, ये रबी में आती हैं। चावल, मूंगफली और कपास ये आपकी खरीफ की फसलें हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, पृथ्वी का अपमार्जक कौन है? तो पृथ्वी का अपमार्जक जब भी आपके एग्जाम में पूछा जाए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार ये रिपीटेड हुआ एग्जाम में। जीवाणु एवं कवक, जीवाणु और कवक जो है पृथ्वी का अपमार्जक है। अगला प्रश्न देखते हैं, वनों के महत्व के कारण हैं। तो वनों के महत्व के कारण green house gas, option number C सही जवाब है। अगला प्रश्न देखते हैं, पर्यावरण दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो तारीखों में कंफ्यूज आपको नहीं होना है, पाँच जून याद कर लीजिए, पर्यावरण दिवस पाँच जून को मनाया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत में फलों के अंतर्गत सर्वाधिक क्षेत्र किस फल का है, ये आपको बताना है। तो भारत में फलों के अंतर्गत सर्वाधिक क्षेत्र आम का है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न देखते हैं, पर्यावरण को बचाने के लिए चिपको आंदोलन का संबंध किस राज्य से है? तो पर्यावरण को बचाने के लिए चिपको आंदोलन का संबंध उत्तराखंड राज्य से है। ऑप्शन नंबर डी सही जवाब होता है। अगर आपका उत्तराखंड ना देकर केवल उत्तर प्रदेश दिया हो तो आपको यही मारना है। अगर उत्तराखंड है तो पहला आपका जो चूज ऑप्शन होगा उत्तराखंड आपको लगाना है। अगर उत्तराखंड आपको नहीं मिलता है तब आपको उत्तर प्रदेश के साथ जाना है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। पौधों में प्रकाश संश्लेषण क्रिया किस रंग में सबसे अधिक होती है? तो पौधों में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया जो है लाल रंग में सर्वाधिक होती है। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर होता है। नेक्स्ट अगला देखते हैं, भिंडी में पाया जाता है। तो भिंडी में विटामिन सी प्रचुर मात्रा में पाई जाती है। ऑप्शन नंबर सी आपका सही जवाब होता है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन अम्ल वर्षा का बृहद प्रदूषक है? तो सल्फर डाइऑक्साइड ये अम्ल वर्षा का बृहद प्रदूषक है। देखते हैं नेक्स्ट अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, एनसीटीई का उद्देश्य है। एनसीटीई का फुल फॉर्म होता है national council for teacher education. Hindi में इसको राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद कहते हैं। इसका उद्देश्य पूछा गया है तो शिक्षालयों में शिक्षा स्तर बनाए रखना। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही जवाब होता है। अगला प्रश्न देखते हैं, कौन रासायनिक उर्वरक का उदाहरण नहीं है? तो कंपोस्ट खाद जो दी गई है ऑप्शन नंबर डी, ये आपका रासायनिक उर्वरक नहीं है। अगला प्रश्न देखते हैं, हमारे पर्यावरण में किस गैस का सबसे अधिक सांद्रण है? हमारे पर्यावरण में किस गैस का सबसे अधिक सांद्रण है? तो नाइट्रोजन गैस का। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से जैविक घटक है। तो जैविक घटक आपका पादप है। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब होता है। देखिए ये कंपोस्ट जो आपका है ये जैविक खाद आती है, रासायनिक खाद नहीं है। इस तरह आपके 30 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो के माध्यम से हमने पूरे करवाए हैं। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो भी आप वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलेंगे अगले वीडियो में। Thank you for watching.